नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Study ITI Skills के एक और नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम ENGINE COOLING SYSTEM से संबंधित क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। ये क्वेश्चन आपको सभी एग्जाम्स में बहुत हेल्प करेंगे। आप एक काम कर सकते हैं कि आप प्रत्येक प्रश्न के प्रारंभ में वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करें और उसके बाद वीडियो को प्ले करके उस क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, इंजन में COOLING SYSTEM का प्रयोग क्यों किया जाता है? हम सभी जानते हैं इंजन के अंदर ईंधन का दहन होता है जिससे अत्यधिक गर्मी उत्पन्न होती है। इस गर्मी के कारण सभी पार्ट्स अत्यधिक गर्म हो जाते हैं। इन पार्ट्स को ठंडा करके ऑपरेटिंग टेम्परेचर पर बनाए रखना COOLING SYSTEM का काम होता है। अगर हम इन चारों ऑप्शंस को देखें तो थर्ड ऑप्शन है इंजन का तापमान कार्यकारी तापमान यानी कि ऑपरेटिंग टेम्परेचर पर बनाए रखने के लिए। यही इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यदि इंजन में COOLING SYSTEM नहीं होगा तो क्या होगा? हम सभी जानते हैं यदि COOLING SYSTEM नहीं होगा तो पार्ट्स अत्यधिक गर्म हो जाएँगे यानी इंजन ओवरहीट हो जाएगा। जब इंजन ओवरहीट होगा तो पार्ट्स गर्म होकर फैलेंगे और इंजन सीज भी हो सकता है और इसके साथ ही इंजन कार्य करना भी बंद कर देगा। तो इस प्रश्न में तीनों ही ऑप्शन सही हैं, तो सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। इंजन के ओवरहीट होने के क्या दुष्परिणाम होंगे? पहला ऑप्शन है इंजन के पार्ट्स गर्म होकर फैलेंगे जिससे वह सीज हो जाएँगे एवं टेढ़े भी हो सकते हैं। बिल्कुल सही है। दूसरा, इंजन वॉल्व जल जाएँगे। जब इंजन ओवरहीट होता है तो उसके वॉल्व, मुख्य रूप से एग्जॉस्ट वॉल्व, अत्यधिक गर्म हो जाता है एवं वह जल भी सकता है। इसके साथ ही ओवरहीटिंग के कारण इंजन में प्री इग्निशन, डिटोनेशन एवं नॉकिंग जैसी समस्याएँ भी उत्पन्न हो जाती हैं। इसके साथ ही इंजन के ओवरहीट होने पर लुब्रिकेटिंग ऑयल बहुत पतला हो जाता है और प्रॉपर लुब्रिकेशन नहीं कर पाता। तो इस प्रश्न में भी ये सभी ऑप्शन सही हैं, तो इसका सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, ENGINE COOLING SYSTEM में प्रयोग होने वाले कूलिंग मीडिया के विषय में सत्य कथन है। कूलिंग मीडिया का अर्थ है वह सोर्स जिसके द्वारा इंजन की गर्मी को अवशोषित करके वातावरण में छोड़ा जाता है। पहला ऑप्शन है इंजन की गर्मी को कूलिंग मीडिया द्वारा अवशोषित करके वातावरण में छोड़ा जाता है, बिल्कुल सही है। दूसरा ऑप्शन, ENGINE COOLING SYSTEM में कूलिंग मीडिया के रूप में मुख्यतः हवा एवं पानी का प्रयोग किया जाता है। यह भी बिल्कुल सही है क्योंकि इंजनों में मुख्यतः दो प्रकार के COOLING SYSTEM प्रयोग किए जाते हैं, एयर COOLING SYSTEM एवं water COOLING SYSTEM. Air COOLING SYSTEM में कूलिंग मीडिया के रूप में हवा एवं वाटर COOLING SYSTEM में कूलिंग मीडिया के रूप में पानी का प्रयोग किया जाता है।
इसके साथ ही जब कूलिंग हेतु पानी का प्रयोग किया जाता है तो उसमें एंटी फ्रीज सॉल्यूशन या कूलेंट मिलाया जाता है, इसलिए तीसरा ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा इंजन में प्रयोग होने वाला COOLING SYSTEM नहीं है? हम सभी जानते हैं इंजन में मुख्यतः दो प्रकार के COOLING SYSTEM प्रयोग किए जाते हैं, एयर COOLING SYSTEM एवं वाटर COOLING SYSTEM। यहां पर गैस COOLING SYSTEM इंजन में प्रयोग होने वाला COOLING SYSTEM नहीं है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। चित्र में दिखाई गई ब्लेड्स को क्या कहते हैं? यहां पर चित्र में जो ब्लेड्स दिखाई गई हैं इन्हें हम कहते हैं फिन्स। इन फिन्स का प्रयोग एयर COOLING SYSTEM में किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा फिन्स। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। एयर COOLING SYSTEM में फिन्स कहां पर बने होते हैं? एयर COOLING SYSTEM में फिन्स सिलेंडर हेड एवं सिलेंडर ब्लॉक दोनों पर बने होते हैं, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन थ्री। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। एयर COOLING SYSTEM में फिन्स का प्रयोग क्यों किया जाता है? एयर COOLING SYSTEM में सिलेंडर हेड एवं सिलेंडर ब्लॉक के ऊपर फिन्स का प्रयोग किया जाता है। फिन्स के प्रयोग करने के कारण सिलेंडर हेड एवं सिलेंडर ब्लॉक की सतह तथा हवा के बीच का कॉन्टैक्ट एरिया बढ़ जाता है, जिससे कूलिंग अच्छी होती है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन थ्री। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। किस प्रकार के इंजनों में एयर COOLING SYSTEM के साथ ब्लोअर का प्रयोग आवश्यक होता है? एयर COOLING SYSTEM में यह आवश्यक होता है कि फिन्स पर प्रॉपर एयर प्राप्त होती रहे। जब बात की जाती है automobile इंजनों में, तो automobile इंजन लगातार चलने से हवा की पर्याप्त मात्रा प्राप्त होती रहती है। लेकिन जब स्टेशनरी इंजनों की बात की जाए तो फिन्स पर सही मात्रा में हवा प्रवाहित करने के लिए ब्लोअर का प्रयोग किया जाता है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा स्टेशनरी इंजन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। किस प्रकार के इंजनों में एयर COOLING SYSTEM का प्रयोग नहीं किया जाता है? एयर COOLING SYSTEM का प्रयोग छोटे स्टेशनरी इंजनों एवं दो पहिया वाहनों में किया जाता है, लेकिन हैवी कमर्शियल व्हीकल में इसका प्रयोग नहीं होता। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा हैवी कमर्शियल व्हीकल। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। एयर COOLING SYSTEM के विषय में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। पहला ऑप्शन है इनमें शोर अधिक होता है। बिल्कुल सही है, जब हवा तेज गति से फिन्स पर टकराती है तो अत्यधिक शोर उत्पन्न होता है।
इनकी दक्षता यानी इफिशियंसी भी वाटर COOLING SYSTEM से कम होती है एवं ये वातावरण के तापमान से भी प्रभावित होते हैं। यानी यदि वातावरण की हवा का तापमान अधिक है यानी हवा अत्यधिक गर्म है तो कूलिंग अच्छी नहीं होगी, लेकिन यदि वातावरण की हवा ठंडी है तो कूलिंग ज्यादा होगी। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। वाटर COOLING SYSTEM में सिलेंडर हेड एवं सिलेंडर ब्लॉक के चारों तरफ क्या बने होते हैं? वाटर COOLING SYSTEM में सिलेंडर हेड एवं सिलेंडर ब्लॉक के चारों ओर पानी प्रवाहित होता रहता है, जिसके लिए इनके चारों ओर वाटर जैकेट बनाए जाते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा वाटर जैकेट। अगला प्रश्न देखते हैं। वाटर COOLING SYSTEM में पानी को कहां ठंडा किया जाता है? वाटर जैकेट में जो पानी प्रवाहित होता है वो इंजन की गर्मी को अवशोषित कर लेता है एवं स्वयं गर्म हो जाता है। इस गर्म पानी को ठंडा करने के लिए रेडिएटर का प्रयोग किया जाता है। इस पानी को रेडिएटर में ले जाकर ठंडा किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है रेडिएटर। अगला प्रश्न देखते हैं। इंजन के वाटर आउटलेट का संबंध रेडिएटर के किस भाग से होता है? इंजन के वाटर जैकेट में गर्म पानी प्रवाहित होता है जो उसके आउटलेट से निकलकर रेडिएटर के अपर टैंक में पहुंचता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा अपर टैंक। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन सा वाटर COOLING SYSTEM का प्रकार नहीं है? वाटर COOLING SYSTEM मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, थर्मोसाइफन सिस्टम एवं forced feed system. Forced feed system को पंप सर्कुलेशन सिस्टम भी कहते हैं। इसलिए ये तीनों वाटर COOLING SYSTEM के प्रकार हैं, किंतु mist cooling system cooling system का प्रकार नहीं है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। थर्मोसाइफन सिस्टम में पानी का प्रवाह किस कारण से होता है? हम सभी जानते हैं कि जब पानी गर्म होता है तो वह हल्का हो जाता है और ठंडा पानी भारी होता है, यानी ठंडे एवं गर्म पानी के घनत्व यानी डेंसिटी में अंतर होता है और इसी अंतर के कारण थर्मोसाइफन सिस्टम में पानी का प्रवाह होता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन सा भाग थर्मोसाइफन सिस्टम को पंप सर्कुलेशन सिस्टम से पृथक करता है? हमने पिछले प्रश्न में चर्चा की कि थर्मोसाइफन सिस्टम में ठंडे एवं गर्म पानी के घनत्व में अंतर के कारण पानी प्रवाहित होता है, जबकि पंप सर्कुलेशन सिस्टम में वाटर पंप का प्रयोग किया जाता है। इसलिए वाटर पंप ही वह भाग है जो थर्मोसाइफन सिस्टम को पंप सर्कुलेशन सिस्टम से पृथक करता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
वाटर COOLING SYSTEM में पानी के प्रवाह की दिशा के संबंध में सत्य कथन है। पहला ऑप्शन है वाटर जैकेट में पानी नीचे से ऊपर की दिशा में प्रवाहित होता है। दूसरा, रेडिएटर में पानी ऊपर से नीचे की ओर प्रवाहित होता है। हम सभी जानते हैं वाटर जैकेट में पानी प्रवाहित होते हुए गर्म हो जाता है। गर्म पानी हल्का होता है, इसलिए इसके प्रवाह की दिशा नीचे से ऊपर की ओर रखी जाती है, जबकि रेडिएटर में पानी ठंडा होता जाता है और भारी हो जाता है, इसलिए रेडिएटर में प्रवाह की दिशा ऊपर से नीचे की ओर रखी जाती है। इसलिए ये दोनों ही ऑप्शन सही हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। थर्मोसाइफन सिस्टम के विषय में सत्य कथन है। पहला ऑप्शन, इसमें अधिक पानी की आवश्यकता होती है, इसलिए रेडिएटर को बड़ा बनाना होता है। हम सभी जानते हैं थर्मोसाइफन सिस्टम में वाटर पंप का प्रयोग नहीं किया जाता, इसलिए पानी का सतत प्रवाह बनाए रखने के लिए अत्यधिक पानी की आवश्यकता होती है और इसीलिए रेडिएटर को भी बड़ा बनाना होता है। यदि इस सिस्टम में पानी कम हो जाए तो सिस्टम भी काम करना बंद कर देता है और इसके साथ ही इसकी दक्षता यानी इफिशियंसी बाकी सिस्टम से कम होती है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, वाटर पंप को इंजन के किस भाग के द्वारा ड्राइव मिलती है? वाटर पंप को इंजन की क्रैंक शाफ्ट के द्वारा ड्राइव दी जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, वाटर पंप को किसके द्वारा ड्राइव दी जाती है? वाटर पंप को इंजन की क्रैंक शाफ्ट के माध्यम से बेल्ट के द्वारा ड्राइव दी जाती है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा बेल्ट। अगला प्रश्न देखते हैं, वाटर COOLING SYSTEM में किस प्रकार के वाटर पंप का प्रयोग किया जाता है? वाटर COOLING SYSTEM में जो पंप प्रयोग किया जाता है वह होता है सेंट्रीफ्यूगल टाइप पंप। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न है, वाटर COOLING SYSTEM में वाटर पंप कहां जुड़ा होता है? वाटर COOLING SYSTEM में वाटर पंप जुड़ा होता है रेडिएटर आउटलेट पर, क्योंकि वाटर पंप रेडिएटर के लोअर टैंक से पानी खींचकर वाटर जैकेट में भेजता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, वाटर COOLING SYSTEM में वाटर पंप से प्रवाहित होने वाले पानी की दिशा के संबंध में सत्य कथन है। हमने अभी चर्चा की कि वाटर पंप रेडिएटर से पानी खींच के वाटर जैकेट को भेजता है, इसलिए हम अगर पहला ऑप्शन देखते हैं, वाटर पंप इंजन के वाटर जैकेट से गर्म पानी खींचकर रेडिएटर के अपर टैंक में भेजता है, यह ऑप्शन गलत है। दूसरा ऑप्शन, वाटर पंप रेडिएटर के लोअर टैंक से ठंडा पानी खींचकर इंजन के वाटर जैकेट में भेजता है, यह ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, वाटर पंप फैन या कूलिंग फैन कहाँ स्थित रहता है? वाटर पंप फैन या कूलिंग फैन स्थित रहता है वाटर पंप पुली पर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कूलिंग फैन के संबंध में सत्य कथन है। ऑप्शंस देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है, यह हवा को रेडिएटर कोर की तरफ से इंजन ब्लॉक की ओर खींचता है। यह ऑप्शन बिल्कुल सही है। कूलिंग फैन में प्रवाहित होने वाली हवा की दिशा इस प्रकार होती है कि यह रेडिएटर कोर की तरफ से हवा को खींचता है और इंजन ब्लॉक की ओर ले जाता है। हवा को सीधे इंजन ब्लॉक तक पहुंचाने के लिए रेडिएटर काउल का प्रयोग किया जाता है एवं कूलिंग फैन को वाटर पंप पुली से ड्राइव मिलती है। तो इस प्रश्न में सभी कथन सत्य हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन सा रेडिएटर प्रेशर कैप के विषय में सत्य कथन है? रेडिएटर प्रेशर कैप का प्रयोग रेडिएटर के अपर टैंक में किया जाता है। यह प्रेशर कैप COOLING SYSTEM के अंदर कूलेंट या पानी का प्रेशर बढ़ा देती है, जिससे उस पानी का बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ जाता है और यह पानी अत्यधिक हीट पर भी कार्य कर पाता है। दूसरा, COOLING SYSTEM का प्रेशर जब अत्यधिक बढ़ जाता है तो रेडिएटर प्रेशर कैप प्रेशर को रिलीज भी कर देती है और प्रेशर को कम कर देती है। इसके साथ ही यदि COOLING SYSTEM में कूलेंट कम हो जाए तो जो वैक्यूम निर्मित होगा उसको मेंटेन करने का कार्य भी प्रेशर कैप के द्वारा किया जाता है। रेडिएटर प्रेशर कैप में spring loaded pressure relief valve का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर ये चारों ही ऑप्शन सही है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। COOLING SYSTEM में लगे रिजर्वायर टैंक के विषय में सत्य कथन है। COOLING SYSTEM में एक रिजर्वायर टैंक का प्रयोग किया जाता है। जब रेडिएटर के अंदर कूलेंट का प्रेशर अत्यधिक बढ़ जाता है तो उससे एक्स्ट्रा कूलेंट को रिजर्वायर टैंक में एकत्रित किया जाता है। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। दूसरा ऑप्शन, रिजर्वायर टैंक के द्वारा COOLING SYSTEM में उपलब्ध कूलेंट की मात्रा का पता लगा सकते हैं। रिजर्वायर टैंक में लो, मीडियम एवं हाई के निशान लगे होते हैं, जिसके द्वारा हम COOLING SYSTEM में कूलेंट की मात्रा का पता लगा सकते हैं। इसीलिए इसको पारदर्शी भी बनाया जाता है। तो इस प्रश्न के तीनों ही ऑप्शन सही हैं। तो सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। इंजन को ओवर कूलिंग की समस्या से बचाने के लिए किस पार्ट का प्रयोग किया जाता है? इंजन को सही तरीके से कार्य करने के लिए ना तो अत्यधिक गर्म होना चाहिए और ना ही अत्यधिक ठंडा होना चाहिए। इसे हमेशा ऑपरेटिंग टेम्परेचर पर मेंटेन रहना चाहिए। जब इंजन स्टार्ट किया जाता है उस समय इंजन ठंडा रहता है।
उस समय इंजन में प्रयोग होने वाले थर्मोस्टेट वॉल्व को बंद रखा जाता है एवं वाटर जैकेट में घूमने वाला पानी रेडिएटर में नहीं जाता एवं वाटर जैकेट में ही इंजन के चारों ओर प्रवाहित होता रहता है। और जब उस कूलेंट का तापमान ऑपरेटिंग तापमान पर पहुंच जाता है तो थर्मोस्टेट वॉल्व खुल जाता है एवं यह कूलेंट रेडिएटर तक पहुंचने लगता है। इसलिए इंजन को ओवर कूलिंग से बचाने के लिए थर्मोस्टेट वॉल्व का प्रयोग किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। चित्र में दिखाई गई COOLING SYSTEM के भाग को पहचानिए। हम सभी जानते हैं यहां पर चित्र में जो भाग दिखाया गया है वह है रेडिएटर। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा रेडिएटर के विषय में सत्य कथन है? पहला ऑप्शन है रेडिएटर में बहुत सारी पतली नलियों का प्रयोग किया जाता है। जी हां, रेडिएटर बहुत सारी पतली पतली ट्यूब्स से मिलकर बना होता है। इन ट्यूब्स के ऊपर फिन्स भी बने होते हैं। इन ट्यूब्स की संख्या अधिक होने से पानी छोटे छोटे टुकड़ों में बंटकर इन ट्यूब्स में से प्रवाहित होता है, जिससे पानी का सरफेस एरिया बढ़ जाता है और वह पानी जल्दी से ठंडा हो पाता है। तो इस प्रश्न के तीनों ही कथन सत्य हैं, तो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर चार। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा रेडिएटर का भाग नहीं है? रेडिएटर के मुख्यतः तीन भाग होते हैं, अपर टैंक, लोअर टैंक एवं radiator core. Water pump radiator का भाग नहीं है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, रेडिएटर से रिजर्वायर टैंक तक अतिरिक्त कूलेंट पहुंचाने वाले पाइप को क्या कहते हैं? रेडिएटर से अतिरिक्त कूलेंट को लीक ऑफ पाइप के द्वारा ही रिजर्वायर टैंक में पहुंचाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, ड्रेन प्लग रेडिएटर के किस भाग में लगा होता है? ड्रेन प्लग के द्वारा रेडिएटर से कूलेंट को खाली किया जाता है और यह ड्रेन प्लग लगा होता है लोअर टैंक में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, रेडिएटर के विषय में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है, जिस रेडिएटर में रेडिएटर ट्यूब्स के अंदर पानी का प्रवाह ऊपर से नीचे की ओर होता है उसे डाउन फ्लो रेडिएटर कहते हैं। पानी के प्रवाहित होने की दिशा के आधार पर रेडिएटर दो प्रकार के होते हैं, डाउन फ्लो रेडिएटर एवं cross flow radiator. Down flow radiator वे रेडिएटर होते हैं जिनमें पानी का प्रवाह ऊपर से नीचे की ओर होता है एवं क्रॉस फ्लो रेडिएटर वे रेडिएटर होते हैं जिनमें पानी का प्रवाह क्षैतिज रूप में होता है। इसलिए पहला एवं दूसरा ऑप्शन सही है। तीसरा ऑप्शन है कोर की संरचना के आधार पर रेडिएटर दो प्रकार के होते हैं, ट्यूबुलर कोर रेडिएटर एवं सेल्यूलर कोर रेडिएटर। यह ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन फोर। अगला प्रश्न देखते हैं, किस प्रकार के रेडिएटर में पानी ट्यूब्स के अंदर प्रवाहित होता है एवं हवा ट्यूब्स के बाहर प्रवाहित होती है?
ऐसा रेडिएटर जिसमें पानी ट्यूब्स के अंदर प्रवाहित हो एवं हवा ट्यूब्स के बाहर प्रवाहित हो, उसे हम कहते हैं ट्यूबलर कोर रेडिएटर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। किस प्रकार के रेडिएटर में पानी ट्यूब्स के बाहर प्रवाहित होता है एवं हवा ट्यूब्स के अंदर प्रवाहित होती है? ऐसे रेडिएटर जिनमें पानी ट्यूब के बाहर एवं हवा ट्यूब के अंदर प्रवाहित हो, उसे हम कहते हैं सेल्यूलर कोर रेडिएटर। अगला प्रश्न देखते हैं। किस प्रकार के रेडिएटर को हनी कॉम्ब रेडिएटर भी कहते हैं? यहां पर चित्र में जो रेडिएटर दिखाया गया है उसकी संरचना मधुमक्खी के छत्ते की तरह है, इसलिए इसे हनी कॉम्ब रेडिएटर कहते हैं और यह रेडिएटर होता है सेल्यूलर कोर रेडिएटर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। रेडिएटर कोर किस मटेरियल के बने होते हैं? रेडिएटर कोर ऐसे मटेरियल के बनाए जाते हैं जो आसानी से हीट को ट्रांसफर कर सकें, इसलिए रेडिएटर कोर बने होते हैं कॉपर एवं ब्रास के। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यदि इंजन ऑपरेटिंग टेम्परेचर के नीचे ठंडा हो जाए, यानी यदि इंजन की ओवर कूलिंग हो जाए, तो उसके क्या दुष्प्रभाव होंगे? यदि इंजन अत्यधिक ठंडा है तो उसे ऑपरेटिंग टेम्परेचर नहीं मिलेगा, यानी कि ईंधन को जलाने के लिए आवश्यक तापमान नहीं मिलेगा, इसलिए ईंधन बिना जले ही एग्जॉस्ट गैसों के साथ बाहर निकल जाएगा। इसके साथ ही ईंधन इंजन के अंदर संघनित यानी कंडेंस भी हो सकता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं। थर्मोस्टेट वॉल्व कहां फिट रहता है? हम सभी जानते हैं थर्मोस्टेट वॉल्व बंद होने पर पानी वाटर जैकेट में ही घूमता रहता है एवं थर्मोस्टेट वॉल्व के खुलने पर यह पानी रेडिएटर तक पहुंच पाता है, इसलिए thermostat valve engine water jacket के आउटलेट एवं रेडिएटर के इनलेट के बीच स्थित रहता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। थर्मोस्टेट वॉल्व के विषय में सत्य कथन है। ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है इंजन ठंडा होने पर थर्मोस्टेट वॉल्व बंद रहता है। यह ऑप्शन बिल्कुल सही है, क्योंकि जब इंजन ठंडा होगा उस समय वाटर जैकेट में ही पानी घूमता रहेगा, यानी इस स्थिति में थर्मोस्टेट वॉल्व बंद रहेगा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन वन। अगला प्रश्न देखते हैं। थर्मोस्टेट वॉल्व कूलेंट के लगभग कितने तापमान पर खुलता है? जब कूलेंट का तापमान लगभग 80 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है उस समय थर्मोस्टेट वॉल्व खुल जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा 80 डिग्री सेंटीग्रेड। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से सत्य कथन की पहचान कीजिए। पहला ऑप्शन है COOLING SYSTEM में प्रवाहित होने वाला फ्लूइड कूलेंट कहलाता है, बिल्कुल सही है। पानी में एंटीफ्रीज सॉल्यूशन मिलाकर कूलेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है, यह ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। तीसरा ऑप्शन एंटीफ्रीज के रूप में सामान्यतः ग्लाइकोल या अल्कोहल तथा पानी के मिश्रण का प्रयोग किया जाता है, यह ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं।
अगला प्रश्न है, एंटीफ्रीज के कार्यों के विषय में सत्य कथन की पहचान कीजिए। हम सभी जानते हैं इंजन में कूलेंट के रूप में शुद्ध पानी का प्रयोग नहीं किया जाता, इसमें एंटीफ्रीज सॉल्यूशन मिलाकर प्रयोग किया जाता है, क्योंकि एंटीफ्रीज सॉल्यूशन कूलेंट यानी पानी को जमने से रोक देता है, उसके बॉइलिंग पॉइंट को भी बढ़ा देता है और साथ ही इसका हीट ट्रांसफर रेट भी अधिक होता है, जिससे यह आसानी से गर्मी को एब्जॉर्ब कर लेता है और आसानी से ठंडा भी हो जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन सही हैं। अगला प्रश्न है, यदि 50% पानी एवं 50% एंटीफ्रीज सॉल्यूशन के मिश्रण का प्रयोग इंजन में कूलेंट के रूप में किया जाए तो यह कूलेंट लगभग कितने तापमान पर जमेगा? हम सभी जानते हैं पानी 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर जम जाता है, लेकिन यहां पर बात हो रही है आधे पानी एवं आधे एंटीफ्रीज सॉल्यूशन की। यदि इस प्रकार के सॉल्यूशन का प्रयोग कूलेंट के रूप में किया जाएगा तो यह कूलेंट लगभग माइनस थर्टी सेवन डिग्री सेंटीग्रेड पर जमेगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यदि 50% पानी एवं 50% एंटीफ्रीज सॉल्यूशन के मिश्रण का प्रयोग इंजन में कूलेंट के रूप में किया जाए तो यह कूलेंट लगभग कितने तापमान पर उबलेगा? हम सभी जानते हैं पानी 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलने लगता है, लेकिन यदि 50% पानी एवं 50% एंटीफ्रीज सॉल्यूशन का प्रयोग किया जाए तो यह पानी लगभग 250 से 300 डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न है, कूलेंट के प्रकारों के संबंध में सत्य कथन की पहचान कीजिए। कूलेंट कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि आईएटी, जिसका अर्थ होता है इनऑर्गेनिक एडिटिव टेक्नोलॉजी, दूसरा है ओएटी, जिसका अर्थ है ऑर्गेनिक एसिड टेक्नोलॉजी, और इन दोनों के मिश्रण का प्रयोग किया जाता है जिसे नाम दिया गया है एचओएटी यानी हाइब्रिड ऑर्गेनिक एसिड टेक्नोलॉजी। हम चर्चा कर ही चुके हैं कि एचओएटी, आईएटी एवं ओएटी का संयुक्त रूप है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं, यदि इंजन ओवरहीट हो रहा है तो थर्मोस्टेट वाल्व की स्थिति क्या हो सकती है? इंजन के ओवरहीट होने का अर्थ हो सकता है कि वाटर या कूलेंट रेडिएटर तक नहीं पहुंच पा रहा, और यह तभी संभव है जब थर्मोस्टेट वाल्व बंद हो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन टू। अगला प्रश्न है, यदि इंजन ओवरकूल्ड हो रहा है तो थर्मोस्टेट वाल्व की स्थिति क्या हो सकती है? इंजन के ओवरकूल्ड होने का अर्थ है कि इंजन के स्टार्ट होने पर ही थर्मोस्टेट वाल्व खुला हुआ है एवं ENGINE COOLING SYSTEM कार्य कर रहा है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन वन। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। आशा करते हैं आपको आज का टॉपिक जरूर पसंद आया होगा। तो आप इसे लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।